जै स्री राम दोस्तो दोस्तो अभी हम प्रभुस्ती राम जी के मंदरी के पास मौजूद है दोस्तो आप सब देख सकते हैं प्रभुस्ती राम जी से दर्शन करने के लिए जो एक लाइन में भी लगे हुए पॉप परसासन मौजूद है और कोने कोने में परसासन मौजूद मंदिर मंदिर के पास पहुत जादा भकतों का भीर है आज की आपको एक सट सिरिया पार करके उनके पास पहुंचना होगा दोस्तों कमेंट बॉक्स में जैस सीडाम जवर लिखिए दोस्तों और यहां पर आपको मता दे जो है कि इधर देखिए उधर रड़ु का ही दुकान दिखेगा दोस्तों हम भी पक्सात ले लेते हैं तो फाइनी दोस्तों हम हन्मान लड़ी मंदिर के अंदर में आ चुके हैं परसन करते दोस्तों जैस्री राम जैस्री राम जैस्री राम दोस्तों यह फाइनिली हम हम हनुमान गड़ी मंदिर दर्शन करके जो है जो है कि बाहर आ चुके हैं अभी हम रामपत पे जो है कि चल रहा है पाइदल आप देख सकते हैं और यह हाट में परसाथ आहिसे न दर्सतों जो यह रोट को घेर दिया गया है और शासन के द्वारा बोला जा रहा है कि पैदल ही जाने के लिए अब प्रभुस्ती राम जी से दर्शन करना है तो और यहां से थोड़ी ही दूर पर जो है कि मंदिर के में गेट है तो आपको हम अभी दिखाने का प्रयास करेंगे और वहाँ पे कितना भीर है अभी तो बंदर ये वीडियो में लाज तक कि यहां पर देख सकते हैं हर जगा फोर्स की तहिनाती कर दी गई है इस पूरे आयोधिया नगरी में तो यहां परसाशन के गारी दिख रहे हैं तो तो फाइनली हम प्रभुसी राम जी के मंदिर के जो तो में गेट के सामने आ तुछे हैं आप देख से लुए हैं यह में गेट के पास हैं पहुत जादा आप सिर्फ लगी हुई है और यह है राम पत और गेट यह राम पत के बगल में ही है जाने दिया जा रहा है लेकिन भक्तों का बहुत भीर हो जाने के खारण यहां पर कल्ले से भी जादा फोर्स प्रूंतार दिया गए है दोश्यों देख सकते हैं प्रभूस्ती राम जी के मंदिर के में गेट है मेन गेट के सामने देख सकते हैं खाली फोर सीदिक हाई तो गल्ले से भी ज्यादा भी है नभाई जन्वारी को भीर नहीं हुआ उससे जाता आज भीर दोस्तों देखने को मिल रहा है जो है कि प्रभु स्री राम जी के नगरी में है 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 यह दो जो है कि अगया है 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 जोड़ा दोस्तों जो है कि प्रभु स्री राम जी से दर्शन करने के लिए लगभाग तीन चार किलो मीटर के अंत्राल में लोग लाइन लगे हुए है क्या हुआ है इतना भीर देखे हुए थे कभी कोई तीरता स्थान पे गल्ले से भी ज्यादा भीर लग रहा है बहुत ज्यादा भीर है